आज हम पढ़ेंगे भारतीय रिजर्व बैंक और उसके कार्य। भारतीय रिजर्व बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है। यह भारत के सभी बैंकों का संचालक है। रिजर्व बैंक भारत की अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करता है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। रिजर्व बैंक का केंद्र कार्यालय आरंभ में कोलकाता में स्थापित किया गया था, जिसे 1937 में अस्थायी रूप से बॉम्बे में यानी बम्बई महाराष्ट्र में स्थानांतरित कर दिया गया। केंद्रीय कार्यालय वो कार्यालय है जहां गवर्नर बैठते हैं और नीतियां निर्धारित की जाती है। यद्यपि ब्रिटिश राज के दौरान भारत में यह निजी स्वामित्व वाला बैंक हुआ करता था, परंतु स्वतंत्र भारत में 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। उसके बाद उसे इस पर भारत का, भारत सरकार का पूर्ण स्वामित्व है। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्य कार्य मौद्रिक प्राधिकारी मौद्रिक नीति तैयार करता है, उसका कार्यान्वयन कराता है और उसकी निगरानी करता है, जिसका उद्देश्य है मूल स्थिरता बनाए रखना और उत्पादक क्षेत्रों में पर्याप्त ऋण उपलब्धता को निश्चित या सुनिश्चित करता है। वित्तीय प्रणाली का विनिमय और पर्यवेक्षण, बैंकिंग परिचालक के लिए विस्तृत मापदंड निर्धारित करना, जिससे के अंतर्गत देश की बैंकिंग और वित्तीय प्रणाली काम करती है, जिसका उद्देश्य होता है प्रणाली में लोगों को विश्वास बनाए रखना, जमाकर्ताओं के हितों की रक्षा करना और आम जनता को किफ़ायती बैंकिंग सुविधाएँ या सेवाएँ उपलब्ध कराना। तीसरा है विदेशी मुद्रा प्रावधान। विदेशी मुद्रा प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे का प्रावधान करता है, जिसका उद्देश्य है विदेश व्यापार और भुगतान को सुविधाजनक बनाना और भारत में विदेशी मुद्रा बाजार का क्रमिक विकास करना और उसे बनाए रखना। चौथा है मुद्रा जारी करता, करेंसी जारी करता है। भारतीय रिजर्व बैंक करेंसी जारी करता है और उसका विनिमय करता है, अर्थात परिचालन के योग्य नहीं रहने वाले करेंसी को या सिक्कों को नष्ट करता है, जिसका उद्देश्य है आम जनता को अच्छी गुणवत्ता वाले करेंसी नोटों और सिक्कों का पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध कराना।
संबंधित कार्य, सरकार का बैंकर केंद्र और राज्य सरोकारों के लिए व्यापारिक बैंक की भूमिका अदा करता है, उस, उसके बैंकर का कार्य भी करता है। बैंकों के लिए बैंकर यानी सभी अनुचित बैंकों के बैंक खाते रखता है। स्थानीय बोर्ड, देश में भारतीय रिजर्व बैंक के चार बोर्ड स्थित है। मुंबई, कोलकाता, चेन्नई और नई दिल्ली में है। सदस्यता, प्रत्येक में पाँच सदस्य केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त चार वर्ष की अवधि के लिए किए जाते हैं, जिनका कार्य होता है स्थानीय मामलों पर केंद्रीय बोर्ड को सलाह देना, स्थानीय सहकारी तथा घरेलू बैंकों की प्रादेशिक व आर्थिक आवश्यकताओं का प्रतिनिधित्व करना और केंद्र बोर्ड द्वारा समय समय पर सौंपे गए अन्य कार्यों का निष्पादन करना। एक रुपए के सिक्के और नोट भारत सरकार द्वारा जारी की जाती है। एक रुपए के नोट पर वित्त सचिव भारत सरकार के हस्ताक्षर होते हैं। सभी अन्य नोट भारत रिजर्व बैंक द्वारा जारी किए जाते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी नोटों पर RBI के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं। आइए जानते हैं क्रेडिट कार्ड के बारे में। क्रेडिट कार्ड क्या है? क्रेडिट कार्ड बैंक द्वारा जारी किया गया एक प्लास्टिक कार्ड है, जिसमें धारक को कोई भी वास्तविक नकद भुगतान किए बिना ही वस्तु और सेवाओं की खरीद का विकल्प होता है, उसे क्रेडिट कार्ड कहते हैं। इसे एक अल्पकालीन उधार का स्वरूप है, यानी हम कोई भी चीज़ खरीदनी है तो हमें कैश रुपए ले जाने की ज़रूरत नहीं है, आप क्रेडिट कार्ड से कुछ भी ले सकते हैं, जैसे गाड़ी में तेल भरवाना या कोई शॉपिंग वगैरह करना। जानते हैं डेबिट कार्ड के बारे में। डेबिट कार्ड क्या है? डेबिट कार्ड एक प्लास्टिक कार्ड है और यह बैंक द्वारा अपने ग्राहकों को लेन देन के लिए दिया जाता है। आजकल हर बैंक अपने ग्राहक को अकाउंट ओपन करने के लिए ही डेबिट कार्ड दे दे देता है, जिसे एटीएम कार्ड भी बोलते हैं। इसके ज़रिए आप बिना बैंक की लाइन में लगे एटीएम से आसानी से पैसे निकाल सकते हैं और डेबिट कार्ड से अपने उतने ही पैसे निकाल सकते हैं जितने आपके अकाउंट में हैं। आइए हम जानते हैं एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन।